Students, today we will discuss autonomic nervous system. हम जो आगे ड्रग्स हैं उनको पढ़ने से पहले एक हम बिल्कुल छोटा सा ब्रीफ लेंगे और एक बहुत ही इजी वे में समझेंगे कि autonomic nervous system है क्या, क्योंकि अगर ये वाला पॉइंट हमें समझ आ गया तो हमारे लिए आगे वाले पॉइंट समझना बहुत ईजी रहेगा। अगर हमें ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ तो आगे हम चाहे कितने भी ड्रग्स पढ़ लें, उसका मैकेनिज्म पढ़ लें, लेकिन हमें कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो इसीलिए ये वाला चैप्टर जो बेसिक है ये आपके माइंड में बिल्कुल सेट हो जाना चाहिए, इसके अंदर कोई भी किसी तरीके का डाउट माइंड में नहीं रहना चाहिए। तो हम बिल्कुल एक सिंपल वे से, एक सिंपल भाषा में autonomic nervous system को सिस्टम को याद रखेंगे और उसको हम मतलब कि जैसे भी हम ड्रग पढ़ें हमारे माइंड में क्लिक हो जाना चाहिए, हाँ ये उसकी बात हो रही है, राइट। तो हमें उस चीज़ को कॉम्प्लेक्स वे में, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में हमें बुक से बाद में पढ़ना है। पहले हम इसको यहाँ पे बिल्कुल एक सरल भाषा में, आम भाषा में पढ़ते हैं कि autonomic nervous system है क्या। तो स्टूडेंट, ऑटोनॉमिक का मतलब होता है कि जो चीज़ अपने आप काम करती है हमारी बॉडी के अंदर, जैसे कि हमारा हार्ट बीट है, हमारी किडनी है, है ना, और हमारा जो stomach है, intestine है, आईज ब्लिंकिंग है, वो सारे अपने आप काम कर रहे हैं, है ना। तो उसको कहते हैं हम autonomic nervous system. अब वो हमारा autonomic nervous system किस किस का बना होता है? ये हमारी बॉडी के अंदर क्या है, ब्रेन है। This is brain, this is spinal cord बोल सकते हैं या स्पाइनल नर्व बोल सकते हैं हम इसको। अब इस नर्व के अंदर से हमारे बहुत सारी क्या निकलती हैं, नर्व्स निकलती हैं, ठीक है। इनको हम फाइबर्स भी बोल सकते हैं, नर्व्स भी बोल सकते हैं, जो हमारे सिग्नल्स को लेकर जाती हैं, लेकर आती हैं, ठीक है, कहाँ पे, ऑर्गन से, ठीक है। कि जैसे ऑर्गन को कोई प्रॉब्लम हुआ तो ऑर्गन ने अपना सिग्नल भेजा और ब्रेन ने बताया कि जी आपको ये काम ऐसे करना है, ठीक है। तो अब ये हमारे नर्व्स हैं, these are our organs in the body. ये lungs है हो सकता है, किडनी हो सकती है, आपका जो intestine है, आईज है, ये जो सारे हैं ये आपके अलग-अलग ऑर्गन्स हैं। There are lots of organ and lots of nerves in our body. अब क्या होता है, इन ऑर्गन से काम कैसे होता है? यहाँ से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होते हैं और न्यूरोट्रांसमीटर की वजह से ही ये एक्शन शो होता है। न्यूरोट्रांसमीटर्स क्या होते हैं? वो केमिकल्स, न्यूरो मीन्स हमारी न्यूरॉन्स, ये हमारे न्यूरॉन्स, जो हमारे न्यूरॉन्स हैं वो उसको ट्रांसमिट करती हैं। किसको? सिग्नल को ट्रांसमिट करती हैं। जैसे कि हमारा कहीं पे गर्म जगह पे हाथ लग गया तो हम क्या करते हैं, एकदम हाथ को पीछे कर लेते हैं, एक रिफ्लेक्स एक्शन होता है। तो वो कमांड कौन दे रहा है, मतलब कि हमारे हाथ गर्म टच हुआ तो वो हीट का जो रिफ्लेक्स है वो ब्रेन के पास गया, ब्रेन ने ऑर्डर दिया कि अपने हाथ को फटाफट पीछे कर लो, ठीक है। तो उस टाइम पे वो होता कैसे है, वो होता है जो उसके अंदर जब हमने हीट रिसेप्टर्स होते हैं वो एक केमिकल रिलीज करते हैं, वो ब्रेन के पास जाता है और ब्रेन सिग्नल देता है कि आप अपना हाथ फटाफट पीछे कर लीजिए, ठीक है। तो वो जो केमिकल्स होते हैं जिनको वो कैरी करते हैं उनको हम कहते हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स। अब क्या होता है, जो हमारी ब्रेन से नर्व्स निकलती हैं या फाइबर्स कह सकते हैं हम उनको, उनको हम कहते हैं क्रेनियल नर्व्स, ठीक है। अब इसके अंदर तो हम समझ गए कि autonomic nervous system किस किस का बना हुआ है, ब्रेन प्लस स्पाइनल, इनका autonomic nervous system बना हुआ है, यानी कि ये दोनों चीज़ें हमारी बॉडी के ऑटोनॉमिक फंक्शन को कंट्रोल करती हैं। अब हम बात करते हैं कि भाई ये हम कह रहे हैं कि ये न्यूरोट्रांसमीटर जो है हमारा सिग्नल लेके जाता है, ये यहाँ से यहाँ सिग्नल लेके जाएगा, यहाँ से यहाँ सिग्नल लेके जाएगा। तो ये क्या करता है, जब ये सिग्नल लेके जाता है तो ये कई बार क्या होता है, बेचारा थक जाता है। तो वो क्या करता है, वो सोचता है कि चलो मैं एक जगह पे रेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो वो एक रेस्ट करने की जगह पे वो रुक जाता है, ये जो है यहाँ पे रुक गया और दूसरे वाला जो है यहाँ पे रुक गया, ठीक है। ये इनका रेस्टिंग पॉइंट है कि मैं रेस्ट कर लेता हूँ और फिर आगे जो है फिर सिग्नल मैं लेके जाऊँगा, ठीक है। तो जो ये रेस्टिंग पॉइंट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, गैंग्लिया, ठीक है। ये क्या हो गया, हमारे गैंग्लिया हो गया। अब क्या होता है, on the basis of these ganglias इस पूरे सिस्टम को दो तरीकों में या दो भाग में डिवाइड किया गया, ठीक है। पहले तो गैंग्लिया से जो पहला वाला है उसको हम कह सकते हैं गैंग्लिया, इसको साइनेप्टिक भी कहते हैं, प्री साइनेप साइनेप्टिक फाइबर, और इसको हम क्या कहेंगे जो पीछे है, पोस्ट साइनेप्टिक फाइबर। ऐसे इसके अंदर कहेंगे this is pre and this is post. Pre मतलब क्या होता है, पहले, एंड पोस्ट मतलब क्या होता है, बाद में। तो इनके बेसिस पर हम इस सिस्टम को दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट हम कहते हैं जी ये है Sympathetic, Sympathetic, ठीक है, और दूसरा हम कहते हैं जी ये है पैरा Parasympathetic, ठीक है। Sympathetic क्या होता है? जो कि जिसके अंदर गैंग्लिया नियर टू ऑर्गन होता है। और दूसरा क्या होता है? Ganglia near far to organ, ठीक है। तो ये किसके बेसिस पे किया हमने? On the basis of ganglia, ठीक है। अब आप बुक में पढ़ेंगे कि कई जगह पे आप देखोगे लिखा होगा ganglia far to the this spinal nerve, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ये बस ये नहीं देख लेना कि यहाँ पे नियर लिखा हुआ है, बुक में ऐसा लिखा हुआ है तो जी हम कंफ्यूज हो गए कि भाई यहाँ नियर लिखा है वहाँ फार लिखा है। हमें ये देखना है कि उसके अंदर यहाँ पे ऑर्गन लिखा है या यहाँ पे स्पाइनल नर्व लिखा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम Sympathetic की बात करते हैं, हमने लिखा ganglia near to the organ, ठीक है। तो ganglia near to the organ कहाँ पे है? इसमें है। तो ये कौन सा सिस्टम है? This is sympathetic system. और दूसरे में हम कहते हैं ganglia far to the organ, तो ये क्या है? Parasympathetic system. आ गया समझ में, ठीक है। अगर हम अब इसको स्पाइनल नर्व या स्पाइनल कॉर्ड की भाषा में बात करें इसकी, तो हम क्या कह सकते हैं? Sympathetic क्या होता है? Ganglia near, sorry, ganglia far to the, far to the spinal cord, ठीक है। यहाँ पे ये क्या था? नियर था, तो ये नियर है आ, किसके? ऑर्गन के, और फार किसके है? स्पाइनल कॉर्ड के। यहाँ पे स्पाइनल कॉर्ड है हमारे, ठीक है। तो फार इससे है तो ये आ जाएगा यहाँ पे हमारा स्माइल, स्पाइनल कॉर्ड। Parasympathetic की जब हम बात करते हैं तो इसमें क्या आ जाएगा? Ganglia near to the spinal cord, ganglia near to the spinal cord, इसको हम क्या कहते हैं? Parasympathetic system. अब हम बात कर रहे हैं एक ती, तीसरा और होता है जिसको हम कहते हैं, जिस आ, इसको हम कहते हैं स्पाइनल, ये भी क्या है? स्पाइनल नर्व है, और इसका नाम क्या है? Somatic nerve fibre. Somatic किस लिए होता है? जिसके अंदर कोई भी गैंग्लिया नहीं होता है, यानी कि वो बहुत एक्टिव होता है, उसको कोई रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना काम जो है वो फटाफट करके आ जाएगा, ठीक है, फटाफट जाएगा फटाफट आ जाएगा, तो उसको रेस्ट नहीं करना, तो रेस्ट नहीं करना तो उसको कोई गैंग्लिया या साइनेप्टिक की ज़रूरत नहीं है, तो उसको हम क्या कहते हैं, सोमैटिक नर्व फाइबर। अब हम बात कर रहे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूरोट्रांसमीटर्स। न्यूरोट्रांसमीटर्स वो केमिकल्स होते हैं जो न्यूरॉन्स के अंदर, न्यूरॉन्स जिसके हेल्प से सिग्नल्स को ब्रेन तक लेके जाती है और उसका जो एक्शन है या जो उसका ऑर्डर है वो ऑर्गन तक लेके आती है। अब हमने दो बात की, Sympathetic और Parasympathetic. अब जो neurotransmitter, this is neurotransmitter, उसका नाम है एड्रेनालिन। एड्रेनालिन जो न्यूरोट्रांसमीटर है वो हमारे दो टाइप के receptor, alpha beta, these are the receptors, इनके ऊपर इनसे रिलीज होते हैं। और दूसरा हमारा होता है एसिटाइल कोलिन, ठीक है। एसिटाइल कोलिन कहाँ पे, अ, किसके साथ काम करते हैं, Muscarinic, muscarinic and nicotinic receptors, ठीक है। तो जैसे ही एसिटाइल कोलिन की बात आएगी तो आपके माइंड में एकदम से क्लिक हो जाना चाहिए कि यहाँ पे मस्कारिनिक और निकोटिनिक रिसेप्टर की बात हो रही है। जैसे ही एड्रेनालिन की बात कर दी जाए तो आपको ये ध्यान होना चाहिए कि इसमें अल्फा बीटा की बात की जा रही है। आगे फर्दर इसको डिवाइड किया जाता है alpha one, alpha two, beta one, beta two और बहुत सारे आगे अकॉर्डिंग टू the organs की जो प्लेस है उसके हिसाब से इसको डिवाइड किया गया है, जो आप डिटेल में आगे पढ़ेंगे। तो आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है, अल्फा बीटा की बात करते ही आपके माइंड में क्लिक क्या होगा, एड्रेनालिन। मस्कारिनिक की क्लिक करते ही, निकोटिनिक का बात करते ही आपके माइंड में क्या क्लिक होना चाहिए, एसिटाइल कोलिन। तो इसके अंदर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो this was the simple introduction of autonomic nervous system, ठीक है। और ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी है, लेकिन आपको इस तरीके से पढ़ेंगे तो बहुत ही सिंपल है। किसी तरीके का कोई भी मन में डाउट रख के नहीं चलना है। जहाँ समझ नहीं आता पहले उसको क्लियर करो, नेक्स्ट आगे फर्दर बढ़ो, ठीक है। तो अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं, क्योंकि ये टाइम कॉलोजी, मेडकेम और जो अब आप सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं वो कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाले सब्जेक्ट हैं, बहुत ईजी सब्जेक्ट हैं, टू the point concept के ऊपर बेसिस हैं। इसीलिए जो आपके जी पैट या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है तो उसके अंदर इनमें से पूछा जाता है। तो इसीलिए अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो आप जो है अपना आगे बहुत अच्छे, जी पैट का तैयारी करना है, एम फॉर्म करना है, बढ़िया कंपनी में जॉब करनी है, तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। Thank you.